स्लोक संख्यां पैसेट मैं आगे बोलूगा पिछे आप बोलेंगे फिर दो या तीन बढ़ में बोलूगा पूरा स्लोक फिर आप लोग में से मन मना भव मदभक्तो मध्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सी सत्यमते मन मना भव मदभक्तो मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते मन मना भव मदभक्तो मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते मन मना भव मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते मन मना भव मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते मन मना भव मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते मन मना भव मद्याजी माम नमस्कुरू माम ए वैसे सत्यमते प्रति जाने प्रियोसी में मन मना भव मद्याजी माम नमस्कुरू माम एवेशसी सत्यंते प्रति जाने प्रियोसी में मन मना भव मदभक्तो मध्याजी माम नमस्कुरू माम एवेशसी सत्यंते प्रति जाने प्रियोसी में मन मना भाव मदभक्तो मद्याजी माम नमस्कुरू माम एवेशसी सत्यंते प्रति जाने प्रियोशी में सब्द स्लोक का सब्दोकार्थ बताऊंगा फिर अनुवाद और तात्पड़ी बनाएंगे मद मना मेरे विशय में सोचते हुए भाव हो मदभक्त है मेरा भक्त मद्याजी मेरा पुजक माम मुझको नमस्कुरू नमस्कार करो माम मेरे पास एव ही एस्चसी आओगे सत्यम सत्सच ते तुमसे प्रति जाने वाइदा या प्रतिग्या करता हूँ प्रिया प्रिया असी हो में मुझको अभी अनुवाद और तात परे कृष्ण क्रिपामर्ति श्री स्रीमत एसी भक्ति वेदान्त स्वामी प्रभुपाद संस्थापक अचारी अंतरास्ट्रे कृष्णा क्रिष्ण भावर्णामरित संग के द्वारा सदयव मेरा चिंतन करो मेरे भक्त बनो मेरी पुझा करो और मुझे नमस्कार करो किस प्रकार तुम निश्चित रूप से मेरे पास आओगे मैं तुम्हें वच्चन देता हूँ क्योंकि तुम मेरे परम प्रियमित्र हो तात परिये ज्ञान का गुहीतम अंस है कि मनुस्ति क्रिष्ण का सुद्वख्त बने सदयव उन्हीं का चिंतन करे और उन्हीं के लिए कर्म करे व्यावसाइक ध्यानी बनना ठीक नहीं है जीवन को इस प्रकार ढालना चाहिए कि क्रिष्ण का चिंतन करने का सदा आउसर प्राप्त हो मनुस्ति इस प्रकार कर्म करे कि उसके सारे नित्य कर्म क्रिष्ण के लिए हो वह अपने जीवन को इस प्रकार विवस्त करें कि 24 सो घंटे कृष्ण का ही चिंतन करता रहे और भगवान की यह प्रतिग्या है कि जो इस प्रकार कृष्ण भावना में होगा वह निश्चित रूप से कृष्ण धाम को जाएगा जहां वह साक्षात कृष्ण के सानिधि में रहेगा यह गुहितम ग्यान अर्जुन को इसलिए बताया गया क्योंकि वह कृष्ण का प्रिये मित्र है जो कोई भी अर्जुन के पत का अनुसरन करता है वो कृष्ण का प्रिय सखा बनकर अर्जुन जैसे ही सिद्धी प्राप्त कर सकता है ये सब्द इस बात पर बल देते हैं कि मनुस्री को अपना मन उस कृष्ण पर एकागर करना चाहिए जो दोनों हाथों से वंसी धारन किये सुन्दर मुखवाले तथा अपने बालों में मोर पंक धारन किये हुए सामले बालक के रूप में है कृष्ण का वर्णन बरम सहीतत्था अनि गरंथों में पाये जैता है मनुस्री को परम इस्वर के आदी रूप कृष्ण पर अपने मन को एकागर करना चाहिए उसे अपने मन को भगवान के अनि रूपों की और नहीं मोरना चाहिए भगवान के नाना रूप है ये था विष्णू, नारायन, राम, वराह, आदी किन्त भग्त को चाहिए कि अपने मन को उस एक रूप पर केंदित करे जो अर्जून के समखस्थ है कृष्ण के रूप पर मन की यह एकागरता ज्ञान का गुहीतम अंज है जिसका प्रकटिकरन अर्जुन के लिए किया गया है क्योंकि वह क्रिष्ण का अत्यंत प्रिय सखा है तो यह जो स्लोक है यह भगवदीता का चरम स्लोक है और इस स्लोक को मैं जो समझ पाया और जो सुना हूँ अपने गुरु परमपरा में तो उसका मैं अपना उस असार से बोलने का प्रियास करूंगा में इस अंदर में में वालत चाहूँगा कि जब विदुर जी मैत्रे मुनी से पूछते हैं कि मुझे बताइए भगवान कैसे सिर्ष्ठी की रसना करते हैं भगवान की क उनी का नहीं चाहता हूँ लेकिन मैं तुरूटी है मैं लेकिन मैं भगवान का गुनगान करना चाह रहा हूँ तो मुझे मेरी इच्छा है कि मैं भगवान का गुर्गान करो तो ये जो स्लोक है ये भगवत गीता का चरम स्लोक है चरम स्लोक मतलब भगवत गीता का सार है भगवत गीता सारे वेदों का सार है और उस वेदों के सार का सार ये स्लोक है इस स्लोक को जो को कुश है वो साधान सबस सब्सक्राइब कर रहा है नोमिशाड कर रहा है तो भग्वान बताता है इसका मतलब कोई इंपोरेंट missions एक और खास बात है आपने देखा कि इस मैन्द मना हो भगवान ने कर भी Genesisर कि यो С का वागवान ने ऊस्टो डिकी प्रहक बागे में ने मन मना बोला होड़ा कि अगर बो जाए जस्टार्टोर्ट भगवान स्लोग देने के बाद भागवान ने आगे बताया है कि बता सकते हैं कहां पर मैई आस्त मना पार्था इतानी सरवानी सहीं यह युक्ता आसीत मत पढ़ा है भी अलनी संब्सक्राइब था मैए सब won अब कर दोन त्ह किया है इस उप धिरेसद और लेकिन एक स्लोग है जिसमें सबसेदार प्रवचन दियए वह ऊझ chi सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस लोग का प्रवच्छन देना का देना शुरुवात कि उन्होंने इस लोग को जब रिपीट किया है तो उन्हें वाट इस डिफिकल्टी भगवान बता रहे हैं कि आप मेरे पास आजाओगे आपको क्या करना है वली चार कारी करना है क्या हम भगवान की पुजा नहीं कर सकते हैं क्या हम भगवान की भक्ति नहीं कर सकते हैं क्या हम भगवान को परनाम नहीं कर सकते हैं सिंपल है हम लोग कही जाते हैं मंदर जाते हैं तो इतना सरल उपाए है तो ऐसा सवाल पुछा सकता है कि क्यों फिर वेदों में ऐसा वर्णन है कि जो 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 ऑस्प्रिच्व लाइफ है आध्यात्मिक जीवन जो है थुरस्त ध्याड़ा निस्ता दुरत्या दुर्गम पत्थाथत कत्यों बिधन्ति तो बड़े जो जो ज्यानी लोग है वो बताते हैं कि भक्ति मार्ग है तो आचारी क्या करते हैं आचारी उसको करते हैं हमारी योगिता नहीं है कि हम अध्यात्मी जीवन में प्रवेस्ट कर सकें लेकिन प्रभवाद बता है वाट इस डिफिकल्टी और प्रभवाद ने हमको एक ऐसा वेवस्ता दिया जहां पर हमारी ट्रेणिंग की जाती है हमारी ट्रेणिंग जाती है जिस प्रकार से एक बच्चा जन्मी लेता है तो यह करना है और यह करना है उस पकार से रही है जिस ट्रेणिंग माध्यन से हम इसको समझ पाएंगे कि कैसे हमको हमेशा भगवान का बगवान में मन लगाना भगवान यहां पर तात्पड़ी में बता रहे हैं कि कि चर्चा करेंगे उस पे कि मनुष्य इस प्रकार अपने अपना कर्म करें कि उसके सारे नित्य कर्म क्रिश्ण के लिए हूँ वह अपने जीवन को इस प्रकार व्यभसित करें कि 24 गंटे क्रिश्ण का ही चिंतन करता रहे और भगवान की यह प्रतिग्या है कि जो इस प्रकार कृष्ण भाववना महीं होगा वह निश्चित रुप से कृष्ण धाम को जाएगा तो हम लोग कल से जहां पर इस इमबा गाउ में आए हुए आग और हम लोग पुस्तक बित्रन कर रहा है हमारा मन भागवाट पर लगा हुआ है सावड़ लोगों है हम लोगों ने बहुत ब्रहुम पर यह सकता है कि यह इसलिए जो आचारी है पर होट करदाद ने अपने पुस्तकों मेरों बात किया है तिसी जम्दाइं क्या होगा हम भक्तों का संग करें अभी हम लोग नगरियी जीमनय में रहते हैं मँस्ट व टाइम हम लोग क्या करते हैं फ़िसक्तों का संग क्या consequence होगा है चायायते जगतो हीता हम उग्रकर्म कर रहे हैं तो कैसे हम भगवान में मन लगाएंगे भगवान के बिरुदुकारी कर रहे हैं तो नगड़िये जीवन जो है वो अभक्तों का संग होता है जब चतने महाँ पूछा गया कि कि किस प्रकार से बैसनों के आश्रन क्या है मैं तो उन्होंने एक उसके जब दिया ऑसत्त शंह्त्याग पने वहां तो नगरर्य जीवन में भानळीया घये है और माया का प्रकटी करन महां पर तिवी रूप में और बाहर जैसे निकलते तो सलबस्त होटे हम होते हैंods पूर्स कमर्सेरेड में बहुत गंभीर विवस्ता होती है इसके बाद सिनेमा हॉल होता है और डीजे चल रहा होता है ऐसी बहुत साड़ा है तो माया प्रकट रूप में साड़ में नहीं हो गाया तो इसलिए गुरु मराज शिला प्रभुपाद बार बार हमें बता रहे हैं क कि हमें इस विकल्प पे ध्यान देना चाहिए इस विकल्प बरनास्नम बेश्ता है और क्रिश्ट समदा है भक्ष समदा है तो एट लिस्ट हमारे नेक्स जनेरेशन को हमारे बच्चें को सुद्वख्ति प्रेम जो मनुस जीवन का परमुदेश है प्रहला दमाज क्या बता बच्चेंट से भगवान को प्राप्त करना लेकिन हम क्या प्राप्त करना है नाते विदु स्वार्त दुरा सया यह बही रखे हुए हमारा मेटरियल इस पारेशन मैं यह कर लूँगा अभी तीन वेडरूं का बंगलों खरीद लेते हैं तो यह क्या है आचारी बताते हैं दिवप इस मेटरियल इस पारेशन को कि एस पारेशन हम को अश्पीरिचुल लाइब के ग्रोथ को रोकता है और भागोईता के दुस्से देह में बदाते हैं कौन सा स्लोक भोग ऐस्वरिय पर सकता अत्मा तया अपरिचे सा अगर हम अस्पारेशन रखेंगे तो हमारी आस सबसे पहले जो हम लोग बोलने में वर्नास्राम में विस्था होनी चाहिए को कि भगवान बता थाक्स मैंने किरी गुन एभाकस जो हम लोग हैं भगवत कीए कारी नहीं है दिहान पूर्व कमको साभजना है सब से पहले जो हम लोग हैं भगवत कीता के ना कि जन में कि उसको Cheer करना है कि उस्चार वर्नों के गुन क्या है तो ब्रहामन के गुन है मड़ामन के गुन क्या-क्या है फिर चत्रिय के सवहाब बताए गया है और फिर वैसे के सवहाब बताए गया है तो चत्रिय का ब्रहामन का कारी क्या है कि लोगों को भगवान के बारे में भगवान के आदेश के बारे में लोगों को जागृत करना है क्योंकि ये प्लेस जो है वो क्या है यह प्लेस माया का प्लेस है तो हम इमिनेटली भूल जाते हैं हमको भूलने की विमारी है तो हम भूल जाते हैं तो ब्रहामन क्या होता है वो हमेशा कैसे करके हैं वह ठोँ मिपन्ठधन यजन या जन को खुद परतें लोग़ों को पढ़तें पहले जो पहले जो पहले जो वैदिक कल्चर में ब्रहाम्मन होती थे वह सिख्छा दें थे और जो पढ़ाते आप कैसे ढौक्टर बन जाएंगे, आप कैसे इंजिनिर्價 बन जाएंगे वह प्रायते हैं, कैसे आप भगवान के जो आदेंस हैं उसको समझेए, और किस प्रकार से हम भगवान के पास जा सकते हैं, तो ब Panel के बार्णमन का कारी हा जाता है, छात्री का कारी है, उन्हारमे दिहाए मे च्छत्रिय के कारी बताया गए इस और है कि सुरियं तेजो सुरियं तेज़ा धृती डाक्ष्यम एजुद्धे चापई अक्राइन एफ दरती नहीं है आपकई उनको मोका मिल जाता है उन इस टानम इस्वराव खतेक्स न बहता है ऑल प्रोटेक्टर और चात्रिया का दर्म है हो उनके प्रोटेक्सिन की भाववन होती है द्धर्म के चार पिलर्स हैं जो भागवतम के प्रतम असकांद में धर्म के पाल पिलर्स बताया गया है और द्धर्म के चार सिदान्त हैं तो यह हमारा जो जीवन हो उसका आधार धर्म उसको समाज को करते हैं चत्री कैसे सबी अपस में कौन कारी चा चारेगा सुरक्षा होता है और फिर आगे आता है यह लाइसर से व्यर्श सभाव जंदर्न का यह हैकाड़ क्या है कि इसका मतलब यह नहीं किया अगर पिता के दो पुत्र रहें तो एक भगवत दां जाएगा दूसरा नहीं जाएगा पिता का यह समाज का यह बेबस्तां रहना होना चाहिए जो законquer बेटा है वह लिस्ट इंटेलिएंट ओल झाईगा उसके लिए पर वस्ताय किया जो लैस इंटेलिजन प्लास्न फ्लैं व्र इस तीनों क्लास को सपोर्ट करते रहे और यह क्うकुत करेगा करेगा है अगर यह सोरी कर रहे ź सब्सक्राइब कई लोग करम करने चैसे बिद्स आ क्षाइब करने चांपर कि तोर पेट्रोलियु निकाल और निकाल के क्या करने उसमें समूरद्र खाने लगोश्ट और को यह नहीं है साइनिस्ट को जनकारी नहीं है कि जो आप पेट्रोलियम निकाल रहे हैं उसको रिप्लेस करना है खाड़े-panि इसे जब हो जाता है तो क्या वह जो जिसने है अगर प्रुओं पट्रोलियम क्रूज में तो यह क्या हो जाता है तो लेकिन आप पुलत सब्れक Надо सब लोग इंद्रियों भोग में लगा हुए इसको आप अच्छे कारी में लगा हुए तो आज की रेट में लोग लोग बोलता है कर्म समझना पड़े हैं क्या हम उग्र कर्म को कर्म बोल रहे हैं तो भगवान इसको बताते हैं इस्थापना किये गुनों के धार पर जन्वों के धार पर नहीं और चारों वर्णों को कारी दिये गए अब यह जो चरम स्लोख है वो बताता है मन मना मुझे मन लगाओ तो क्या बता सकते हैं कि अगर हम उग्र करम करेंगे तो भगवान मन लगेगा हम बोलेगे निनी सहर में रहते हैं और दिखे हम बैंक में काम करते हैं हम फर्मसीटिकल कंपनी में काम करते हैं हम जहां जहां काम करते हैं तो तो क्या हम स्लाटर हैं को फाइन्स करके क्या हम भगवान मन लगे हो मुझे हमारे पास कोई प्रोपजी लागर आएगा तो हम उसको उसको रिजेक नहीं क उसका पास्टर क्रिकोर केसे है तो क्या है तो हम भगवान बोल रहे हैं मन को मुझे में लगा और तो यह इसलिए जो आचारी होते हैं जो गुरु परमपड़ा होती है वह हमें गाइड करती है कि भगवान में कैसे मन लगाए जाए इसलिए प्रभबाद बताते हैं वाट इस ऐसे से सकता है यहाँ बहुत है और बहुत मीलेंगे और हमारी माता है annad our कैसे गणकी रख्षा होगी हम एहमदाबाद साहर में रा रहा है वहाँ पर देखते हैं कि कई सारे उसको पांजरा पॉल होता है पांजरा पॉल में गायों को खास करके जो पुरानी मतलब जो ओल्ड गाय हो जाती है उसको हम रखते हैं वहाँ पर हम उसके लिए कुछ दोनेशन करते हैं जो समझते हैं कि गौड अक्षा करनी चाहिए तो करते हैं लेकिन हमको समझना पड़ेगा कि जो भगमान बता रहे है हम किसी चीज को करने वह हम होता है सब्सक्राइब और उसको समझना है तो हम लेटर क्या है गाए की रक्षा करने हैं हम जह हमारे पिता जी सब्सक्राइब आज हमारा बढ़े हमने 5001 रुपया हमने 5001 रुपया साध्यार के लिए या गयाओं के लिए और के लिए दबा के लिए हमने दिया आचा लोग करते हैं हां रख्षा किये हुए तो समझना पड़ेगा है कि यह जो कारी करना है वो लेटर में है या स्पीरिट में तो अगर सो गौर्ष समझेंगे तो लेटर में लेटर का मतलब होता है साथ दिकर्थ में देखो सास्तों में लिखा हुए गौकी रख्षा कैसे होगी एक गाय है उस कि अगर रखेंगे तो क्या होगा हम हम उसको करना नहीं देखाएंगे कब तक देखाएंगे एक बच्ड़ा होगा दो बस्तना होगा पूरे भारत बार्समें लों गया होगे तो सब्सुद्र हो अर्भमवें तो लिकिति हो यह जैसे चार अपश्पना उसमें इसमें ब्रह प्रश्च नहीं बनाया गया उसको पता रहे नहीं जाई है आपको पास करना ही पड़ेगा आपको 90 पर संद लाना ही पड़ेगा उसमें वह यह उगिता नहीं है समय कम है और लक्ष हमको मालूम है लक्ष क्या है गति भरता भगवान प्राइब बहुता है नमय द्याय में तो हमको मालूम है समय हमारे पास कम है और हमको क्या किया जाल रहा है 25 साल अभी 35 साल अवा की अज्टाब को प्राप्त कीर चार्फ करने में fan sa तो यह बिवस्ता है समाज बहुत है अभी 35 यह में लोग भीवा कर रही है मैं कुछ निपल महिला से मिला तो मुझे लगा कि वह भीवाहित होंगी लेकिन कुछ बात चला तो मैं भीवाहित नहीं हूं मेरे बढ़ी बहन और मेरे बड़े भाई बिवाहित नहीं है तो अच्छ बढ़ा फिर मुसे रहाने गया वह लगा कि यह भी कैसा है पहले 25 साल के वह विवाह करने का फिर बच्चे लाने में समस्या होती है डॉक्त ऐसा बताता है कि फिर आपको पैसा खर्च करना पड़ता है तो देखिए कैसे लोग कल्यूग में अपने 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 बना बनात करता है और फिर आपको दस साल में पड़ता है तो थर्टी फाइफ से लिए उप्र आपन करते हैं कि हम इस परकार से अपने आपको स्थिफाई करता है कि मैं और उस जाओंगा तो पूरा में चोर जाई ए पिर विवाह करना इस नत कहा है और तो उस प्रकार में कॉन आपका के मिलेंगे कि कुछ बक्ति-ग्राम से भगतायत है वह ले जाने यहां से तो वह इन कांकरिष्ट मार्श की दा घ्रिए जिसमें गाये जो होती है वह भी बच्छी बच्री जो होती है और जो होता है वह बड़ा होके वह एक अच्छा बैल बनता है जिसके खेती और लगा सके क्लाइमेट क्लाइमेट मतलब होट है तंड में ज्यादा होट है फिर भी वाहां पर वह सर्वाइब करते थे समझ सकते हैं कि उस प्लेस पे ठंड भी ज्यादा होता है और गर्वी भी जयता होती है तो चिंता यह हुई कि अब जाएगी केसे क्योंकि रास्ते में गौर अक्षक हैं बहुत और वह तो समझना पड़ेगा कि वह अच्छा काम कर रहा है वह इंस्योड कर रहा है कि गायक को स्लाउटर हॉस में लिए जाए बट समझना पड़ेगा कि हम यह जिसे कल ही अब उस्तों कर रहा है तो यह बताया कि भागे पड़ुए उन्हें बोला कि कुछ गवर अक्षा के लिए आप दान्स दे सकते हैं तो उन्हें बताया कि ऐसे कि जो स्लाउटर हॉस में तो हमारे ही लोग करता है तो स्पीट और लेटर में क्या हो रहा है कि हम गाए की रक्षा करना है गाए घर में आई उसको एक रोटी खिला दिये लेकिन समझना पड़ेगा कि जो गाय के की जो इस बड़ी हो गई मतलब हो सकती है तो भगवान बोल रहा है गवर अक्षा का मतलब होता है गाए को सद्दूस करना है समझना पड़ेगा कि किसी भी मां के पुत्र को अगर हम मिस्ट्रीट करेंगे तो गाए कभी परसंद नहीं होगी यह पर्थम असकंद में प्रभवाद तात्पड़ी में बताता है कि किस प्रकार से यृजिश्ट्र महाराज के समय में गाय के दूज से धरती सिज्जा दे पड़े अब एक है वो गाय को दन्र दे रहा हुए तो मैं आपको मुझे जगास्पेस ब्लंड और लेकिन देना पड़ेगा और लेकिन चहान जाता हूं राने के लिए यहां पर आपके करें मतलब करना सAKते हैं का रहने के लिए बोलता है चाहर देते हैं द्यूत्व पाना है सुना जहां घंबलिंग होता है पानम मतलब जहां इंट्रॉक्सिकेशन लिए आता है और सुना मतलब अगर जब कल्यूब ने कि निया तो क्ल्यूब महराज के समय में यह चार प्लेस नहीं था आज जो बड़े बड़े सहरों में भारत मिक्सित देश हो गया तो यह चारों चीजें आपको भरपूर मात्रा मिलता है लेकिन प्रशित महराज के समय में जिस समय गायों की रक्षा की जाए थी इसमें धर्म जीवन का केंद्र था और उद्य से जीवन का था नाते विदू स् तो उसमें यह चार चीज नहीं था फिर जब कल्यूग ने बोला कि मैंने पास फिर इसका मतलब आप मुझे रहने के लिए तो फिर उसने रिक्वेस्ट किया और फिर उन्होंने जैसा मताजी ने बताया स्वर्ण में तो गौरक्षा का मतलब होता है कि हम्में गायों के सब्सक्राइएं जो गाय है वह नोशीच में शहरते कि में और रिक्षा की उन्होंने भाल बाल उम्में उन्होंने बच्छ sorry Kiya और जब वह पास ऐसे जाता है जिसमें वोगे हो जाते है और फिर हो तो हम भगवान में मन लगाएं तो मन लगाएंगे कैसे जब जो भगवान के आधेस के अनुसार जो विर्ति पड़कारी हो रहा है तो मन लगेगा तो कृष्ण संब्दाय के बारे में चर्चा कि जाती है जो बार बार मैं दो महिना पहले में खारगर इसकों टेंपल में था तो जो भगनास वी कर दो कि हमने देख लिया है कि जो इंड़स्टलिण इकॉनोमी और यह या तो इंडिस्ट्रिण एकोनोमी नहीं के प्रिए पर करना परेगा है तो हर एक आचारी है वो इस पे जोर दे रहे हैं कि किस प्रकार से हम मन मगाएं आचारी का काम क्या है गुरु का काम किया है भगवान को कैसे लगाना उपसामदाई में रहेंगे और उग्र अपने पिता को प्यार करता है इसको क्या काता है इसको काता है दू बच्छन बोला है जैसे जब कही ने कही ने असलिशन बोला कि जब जस्तजी ने उनको बुलाया कि राम को बुलाया टो राम जी को बुलाया गया और फिर कही में बीच में डोका उनको कई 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 को लगा कि अभी हम अगर राम को इसे चपाथ को करें और फिसक्ट एंगे तो all that अच्णrekद इसलिंद में आप पिता जी की बात को मानगे दो निन ने वह अगनी में विधाद करने के लिए में लोगłosम में अबल्ड़ मैं इमिलिइटक्श करूग मां तुरत पर्विस करूंगा क्या मुझे पिदा जी ने अग्डी में प्रविस करने का दिया है तो कई-कई मा समझ गई कि अभी यह फट में मतलब अभी रिवोल्ट नहीं होगा दरवाइज रिवोल्ट होने का चांस्त है सु दीवचन में अपने जिसे प्यार करता हूं लेकिं मैं अपने नलीकी की बात को नहीं रहे हम आप भारत हमयार में पुर्प है चौनि और तो समझने के तो उसके उसके करते हैं नारे पास हम कुर सकते हैं तो यह जो पादा रहा है वह इसके पहले भगवान बताते हैं सर्वमी दम भूया स्रीनु में प्रमम बचया कि यह सबसे भूहितम ग्यान है मैं जो देठा हूं इसका मतलब है काफी यह कॉन्फिडेश्यू क्यान है जो भगवान हमको बता रहा है जो सबसे जादा जो प्रु लिए मेरा पर्षण दिया है मैं आसक्त मना परता योगम यूंजुन मदासरय असंद संभ रहे इंपोटेंट भागवद किता कि अरुपत में यहां पर बताते हैं मई आ सक्त मुझे में आ सक्ति उत्पन करो तो आत्म सक्छात्कार के लिए दोड दोड ऑव्ट संदेह कालो असनशे आममा पुर्ण रूप से समगनम मा बतला फुल फेत हम 50% यह कर सकते हैं 50% करते हैं तोड़ा शाई अभी तोड़ा शाबीसिस अचे समगनम मा फुल फेत यथा असनशे रूखरब मा और क्या बोलते हैं कि यह था ग्याससिता स्रीनू तो यह बताते हैं प्रोसेस से कि सुनो मुझको तो हमको सुनना है भक्ति के जो प्रोसेस हैं अंग बताए गया है उसमें से कौन को से अंग है स्रवन किर्तन इसनू तो पाद्शेवन अर्चनम बंदन दास्यम साथ्यम आत्मनीवेद्वन तो यहां पे जोड दिया रहा है स्रवन करो कैसा स्रवन करो विना डाउट के हमको संधेय नियों चिए समग्रम मा असंशें समग्रम मा समग्रम मतलब फुल फेथ 50 परसन फेद नह तो यह जो सात्मा दिया इसके परपट में भाग्वतन के कुछ अपन किया है प्रता सकते कौन सा स्लोक का वर्न किया है अब तो यह भगवान की कथा को सुन्जे से क्या होगा सुन्यूताम सवकता कृष्णा पुनि स्रवन कृतना हिर्दय अंतास्ताहिए अभद्रानी हमार मन में बहुत साइडाउट है समग्रम असंद समग्रम में तब तक हमारे जो हार्डवेर में जो भाइरस गया हुआ है वह भाइरस को हम पारे पूरिफाइए करने के लिए तो एंटी वाइट क्या है भागवान की कथा को सुन्ना किसे तो पर अधिर्टी से सुनना उस से क्या होगा हिर्दय अन्था से अभलाने और हम फिर दिर्था भगवान के पर दिर्था हो जाएगी आगे भी असलोग है लासे भीद्यते घरणती चिद्यंते सर्व संसेया चास्रिकर्मानी दिस्ट एव आत्मनिस्टोड़े तो प्रोसेस गया अभी क्या है जो पुब पहुपारा गया है इसां भागवान को मनन लगाने में क्या दिफिकलिकल्टी तो बता रहे है ल हम जब लाइफ में आना चाहते है जैसे वेद oyster में बताया तो चुरे के दार पचलना में है लेकिन प्रभबाल अन्य कालना है कल दो जो यह चाहर नियंग कहा बता है नहीं कहीं बताये है इस केंटों में अन्य है कौने है और चाहिए तक कंट्ट लिग अ है कि वह पाप जनानाम पुन्य कर्वं जब हम पाप बुर्थी को छोड़ें के नहीं तो हम प्रिटिए नहीं होगा जैसे तो अगनी जल रहा है अब हम उपर से अगनी में पानी जाना है तो आपकी फिलोस्पी आप से आपको ने बोलता है बोला है लेकिन समझ नहीं पाएंगे क्यों समझ नहीं पाएंगे कि हमको समझना पड़ेगा कि हपो जो चार निसादात्मकारी है जो अचारी ने बताया है मुझे वह करना है और और क्या करना है कितना करना है minimum करना है कोई काम नहीं है वेदर इतना खड़ाब हो गया कि हम जाने सकते हैं प्रभबात की पुस्तके भी नहीं है नेट करनेक्शन नहीं है मोवाइल डिश्चार्ज हो गया क्या करना है तो यह हमेशा भगवान का करना है और चार्ण करना है तो क्या होगा नहीं है अगर चार्ण करता है और का जब करता है तो कहां होगा नाते विदुस्वार्थ गतिमी इस पर इसको सिंप्लिफाइग किया है तो यह है हीरिंग का प्रोसेस है अभी मन को भगवान में लगाने की जो बात की जा रही है तो वहां पर जो मई आसक्त मना पार्था जो बताते हैं तो मई आसक्त मना पार्था सात्मय अध्याय का पहला स्लोक है और सात्मय अध्याय का पहला स्लोक जो बोलते हैं इसका द्यान यहां भी यहां पर योगी नाम अभी सर्वे साम अत्मना सद्धावान भजते योमाम सब्दों में अगर देखेंगे सद्धों हरे जिगा स्रद्धा समग्रम युक्त युक्तमो मत है मद गता अंतर आत्मन हर एक जिगा प्रुपाद इसोडी वो भगवान है वो बता रहे हैं मन को कहां लगाऊं क्यों मन को लगाऊं लगाने के लिए बोल रहा है माइन इस विकेड माइन विकेड है है में अजय आप लोग यहां पर lectureर है सउन रहे हैं लेकिन मन कहां है कहीं और चलागया है माइन हमाले कंट्टोल में कषा में हुज हम से कुछ माइन को को मॉस्क्ति यह हम नहीं है मैं जये हम हम ऑनख कर ले coupon Promet रखम हम से कुछ माइन को बेठें यहां है पर कहीन चला जाताया है तो जो आपने मन में मुझे कर रहा है तो ऑगे भगवान यहां पे आता है कि अर्जुन जब कुछ रियो पर है तो अर्जुन बोलते में युद नहीं करूँगा लेकिन आर्जुन की लग क्या था वो कैसे दौसके पास थे अगर दोसरा आता है ठीक है ठीक है चलो ठीक है लेट्स वेट आप ड्रिंक चलते हैं कोई जी करता है करो तुमको युदध नहीं करने का मन करता है वह भगवान के सामने थे उन्होंने क्या किया स्विकार किया मैं अब कुछ समझ भी पारहों क्या कडूँ क्या करूं मैं आपको सुउकार करता हूं कि यहान अपय बोलना चाहता हूं किि अगर मुझे बोल जाँगा bearings के सब एक्चंछली क्या है यह बहुत बड़ा विस हां तो जब वो अर्जुन सवाल पूछते हैं कि मैं आपका सिस्सी बनता हूं मुझे बताइए और फिर आगे बताता है तो अर्जुन बोलते हैं कि भगवान वह मन तो मैं लगाता हूं लेकिन चला जाता है तो लोगे ब्रिंग बैक इस बीडिक ऑजाओ तो आप जो बोलते हैं नहीं नहीं पॉसिबल नहीं आप बोले दिसनोट पोशिवल वाईऊ को चंट्रॉल करना हो Probst उससे भी कठी में मतलब बता रहा है चंचलम ही मना क्रिष्णा प्रमाथी वल्वद्रिधम तस्त्याहम निग्रहम मन्य वायो रीव सदूस्क्राव। भगवान मन बहुत चंचल है और इसको कंट्रोल करना इंपोसिवल है वायू सभी जादा कठी नहीं टो भगवान बहुद्व बतते हैं क्या इंपोस्कों है अंसे महा भाहो मनसीम बाल ने इतलोलों से बोल्रहे हैं से वह मोथी चंचल है इंचल मन पक्रिकी निग्रणों क्या स्थी आग्यवाना अब क्या बताते हैं टेकणिक सब्सक्राव क्लूडल रहे हैं सिक्रेट मन को पर बढ़े हो नहां है और कि परकार से अब धैना ए यहां अब तो यहां बतारे थर exposed अभ्यासन का मतलब होता है जो हम हम ऑंतरा स्टींट भाणता मतलब में dobrze है किस परकार से खक्तों को इंगेज string मतलब क्या होता है समाज में बात करें का मतलब होता है कि वह कपड़े बदल लिया और अभी थंड़ा है तो थंड़े थंड़े टाइम में वह बीना कपड़े के गूम रहा है उसको नहीं एक गिरहस्त भी रागी हो सकता है अगर उसने अपने जीवन का अधरक्स भगवां को प्रसंद करना रख लिये एक जिम्मिदारी होती है यहां को देते हैं प्रवान और भी कलू देता है की यह स्लोग जो है अभ्यास तु अभ्यास अभिद्धि बताता है तसमात सरवेश। कालेश। काले सु माम जूथेच रही बनूबुद्धि रवान बताते हैं कोई दिककत निये तुम तो यहां पर आचारी पारफ्रेश करते हैं और अर्जुन के मन में संदे हाता है कभी-कभी जब बारतालाफ होती है तो बारतालाफ सब्सक्राइब होता है शर्टन जब यह अर्जुन क्योंकि तस्मात सर्वे से काले सु मावर सुनिये मई अर्पित मनोबुधि माव सुनिये यहां भी वही है संसे करने के लिए तुम युद्ध करो मुझे असमन करते हुए यसे हम लोग अपना जोभी विर्ति प्रकारी करेंगे लेकिन अग तो अगर हम भगवान के लिए कारी करेंगे तो क्या है तसमात से माम अनुसमना युद्ध मन को भगवान में लगाएंगे तो भगवान बोलने डोंट वडी यूविल कम टूबी लेकिन यहां पे अर्जुन साब्दी कर्थ पूश्त है कि वह आप मुझे बोल रहा है कि आदाथे दिए कि आप अभ्यास योग युगति ना चेट्सा ना अन्य कामिना अभ्यास संभी आए डुर्गम पत्था जो है वह अभ्यास से सुगम मन जाए यह यह भगवान में बता रहे है जूंभान बता रहे हैं प्धा आरा है भगवान लुका मतलब क्या होता है वज कि आपके संसे को दूर करते हैं मेरी जब दिख्षा होने वाली थी तो प्रभु जी थे टेली को पुछा कि क्यों आप भक्तिरी का स्वाइमराज से दिख्षलना चाहते हैं तो मेरे मुझ से निकल गया कि वह भारी है तो उन्हें मुला कि इसका मतलब तो मैं मतलब समझ रहा बहुत कंपे सब्सक्राइब करता है कि जो आपके संसे को खत्व करतें के जो आपको यह पैसले के लिए थो जो आपको सही में अरि प्रभ्रव तो तो यह तो यह समझे काफी लंबा तो यह चीज है तो इस चीज है टेक्निक कैसा है कि हम को सिट जो भास में बात करना चाहता हूं कि अभी हम लोग ऑगा हुए पुस्तख वितरण करने में आनंद प्रभुय जितने भी आचारी आचारी मैं यह जितने भी आचारी लों स्रिला प्रहुपाद सिड़ा पर करना महराज स्रिदान लोग पुस्तक वितन पर करते हैं कि इसमें सीक्रेट में सेक्रेट विच तो क्या सीक्रेट क्या क्या बताएंगे क्या हम लोग पुस्तक वितन करते हैं कि यही है कि हमारा मन कहा लग जब हम इस पुस्तक को हाथ में लेते हैं और उनको बोलते हैं देखिए जीता जयनती है आप भगवान स्रीक्रिष्ण नहीं यह जिए आज ही की दिन बगवान ने अर्जिन को ग्यान दिया था हमारे हाथ में कौन है किसको अंदेना है प्रयास करना है हम क्रिष्ण उसको देने का प्रयास करना है और सिक्रेट क्या है तो दमोर यूडिफ टु अधर दो अधर्स दमोर्यू विल गत्रिस्ट भीश्ट इस इसका मतलब इस पर ध्यान जयन जाना है झाल करना है हमको साथना करना है हम लेक्टों का संग करना है लेकिन यह ध्यान रखना है कि दूसरे को कैसे क्रिष्ण से जोड़ रहे हैं हमको क्रिष्ण को दूसरे को देना है हमको यह ध्यान देना है कि दूसरे को जोड़ना है यह आइडिया कि हमारा हम कितना आगे बढ़ना है उससे ज्यादा है कि नहीं हम कितने को देना है तो सिक्रेट है की हम को समझना है कि हम बच्चे के सरफे 궁금한 बच्ते में तो इस प्रकार से एक बच्चन होता है बहुत जल्दी करता है क्योंकि वह inση review रहता है क्यों कि रखना हमले प्रीब समझन चLSU1 क के बाद सम्मेसर नहीं है सम्मीसर नहीं है तो तो ऐसा करना है कि हम लोग तृद्धा में आजवाजव में सब लोग फ्लैट लेलते हैं और रहेंगे महाँ पर क्या भक्तों का संग का मतलब होता है भक्तिन पर कारके होता है हमको जैसे जैसे किसी वर्तिस मिलते हैं तो हमको तुरुत इमिलेटली लगाना चाहिए कि हमसे उ है उनको बथलाना हो तो इस परकार से मन मना हम खुआन को मन लगाना है पुष्त पीत रन मन लगाने का हम फिबाहरीक है यह हम साथना करते हैं लक एक हम तोक आपनी फोन लग लगा तो हम लोगा है आई इस अंभा या संक्तों कि अस को मिलेगे मुझे तो पुस्त वितरण यह है हम यहां पर क्यों है हम यहां पर आप करने के लिए गोल-फिक्स रखना है पाइन सिली च मनन मतलब मतलब परक्ठी स्कोपट करना मनतलब हमारा मान मतलब हमान में लगा हम क्या है पर्फे...? करने के लिए सिंसरेटी सिंसरेटीकों करना है कैसे गोल्ड पीओर होता है लेकिन गोल्ड को माइन से निकाले जाता तो उसमें क्या मिला हुआ मुर्ण इसका है उकिसे मिति मिला होता है उसमें पथल मिले होता है उसको जीलिए को फ़र्दर प्योर करना है और पुस्तकवितरन के वह थो हमको प्रयास करना ताकि हमको कुछ तक ज्यादा वितन करना है ताकि हमको क्रिस्न का प्रेम मिले गुरु जो परंपड़ा है उनका प्रेम मिले ले हरी किस्ता आज जा पाओ पाद कि जया जाए ग्रंग वित्रण कि जया जाए